पुख मंत्री जी, हम भारत के अमरित महुचव 75 साल का सफ़ड तै कर चुके हैं, बहुत लोगों ने अपनी सत्ता राजनित के लिए धिकार की बात किया, लेकिन अब हम सतावदी वर्स मनाएंगे, तो अगला 25 वर्स सामाजिक सद भाव, सबका साथ सबका विकास का भाव हू आज 75 वर्स की आजादी में कोई जातिय जनगना की बात क्यों नहीं किया, 1931 के बाद जातिय जनगना क्यों नहीं हुआ, आज आप ये वदा दें कि देश के प्रधान मंत्री ने जब सभी कमजोर तपका के लोगों के लिए जंधन योजना, योजला योजना, सवचाले यो भारत मुक्त, भरस्टाचार मुक्त भारत बनाएंगे, लोहिया जी, गांधी जी, जैप्रकास नाराइन जी, आज पंडित दियान उपधाई जी ने आपको जाति विहित समाद और भरस्टाचार मुक्त राष्ट बनाने का जब बात किये थे, तो आप उसकी बजाए, जो आपका भीजन, आपका उद्देश, मिशन, पांसा कुरोर खर्च कर रहे हैं, इसका लाब क्या उस गरीब सोशित, कमजोर तबका के लोग को मिलेगा, उस नवजवान बच्चे जिस पर आप लाठी बरसा रहे हैं, सिक्छा में जो हमारे सिच्छक अभियरती, रोड पर बै बैठे हुए हैं, आज BPSC, BSSC के बच्चों के परतिभा का जो हनन हो रहा है, उसका समाधान करने की वज़ाए, आप एक वैवधान उत्पन करने के लिए, उनमात पैदा करने के लिए, शमाज को लराने के लिए, आपका जो मिशन है, आजादी का, जब सतावधी वर्स मना आएंगे, आप क्या देना चाहते हैं, बिहार को बकस दिजे, दोनों भाई 32 साल से क्यों नहीं करवाए थी, आप बिहार को जब विकास की गति वर्हानी है, तो आप सता प्राप्ती के लिए फिर एक वार विहार के वातावन को परदुसित करना चाहते हैं, बिहार में असा आएंगे, आप से आगर है कि पूरे विशे पर एक सभी पार्टी का एक बैठक बुला करके उस पर गहन विचार करिए, परबुद लोगों का विचार लिजिए, और तब आप फाइनल एक उसका परफॉर्मेट बना करके अज शुरुवात करिए, लेकिन आपका मिसन नियत में खोट है, इसलिए सराबंदी की तरह ये भी निती आपका फिल करेगा, इसका साइड इफेक्ट कई रूप में दिखाई परेगा